प्रश्न दो, निम्नलिखित का गुणनखंड ज्ञात करें। प्रश्न दो का पहला है एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन। तो प्रश्न क्या है, एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन। तो इसको हम लिख लेंगे, माना पी एक्स बराबर एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन। तो क्या मान लेंगे हम कि पी एक्स बराबर एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स माइनस तीन, यानी एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन को पी एक्स के बराबर मान लेंगे। तो यहाँ पे अचर पद कौन है, तो अचर पद तीन है। देखिए अचर पद यहाँ पे तीन है, यानी जिसके साथ कोई भी चर एक्स वाई जेड नहीं हो उसको क्या कहते हैं, अचर पद। तो यहाँ पे तीन क्या है, अचर पद है। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे, यहाँ अचर पद, यहाँ अचर पद तीन के गुणनखंड हैं, यहाँ अचर पद तीन के गुणनखंड हैं। तो तीन के गुणनखंड कौन कौन होगा, प्लस माइनस एक, एक से तीन कट जाता है, ठीक है, एक तो सभी का गुणनखंड है, तो प्लस माइनस एक लिख देंगे, कॉमा, और तीन किससे कटता है, तो तीन अपने आप से विभाजित होता है, यानी तीन का गुणनखंड क्या होगा, तीन, यानी प्लस माइनस तीन लिख देंगे। यहाँ अचर पद तीन के गुणनखंड कौन कौन हो गया, तो प्लस माइनस एक और प्लस माइनस तीन, क्योंकि तीन जो है एक और अपने आप दो ही से, दो ही संख्या से विभाजित होता है, यानी तीन क्या है, अभाज्य संख्या है। तो तीन एक से कटता है और तीन से, यानी प्लस माइनस एक से, या तो प्लस एक से या माइनस एक से तीन कटेगा, या प्लस तीन से या माइनस तीन से, तो इस तरह लिख लेंगे।
तो लिखेंगे अतः पी एक, देखिए पी यानी x के जगह पे एक रखेंगे, ठीक है, x के जगह पे क्या रख के देखेंगे, एक, यानी प्लस एक, तो प्लस एक लिखें चाहे एक लिखें, सिर्फ कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो x के जगह पे एक रखेंगे, देखिए पी एक्स बराबर इतना था तो x के जगह पे क्या रखेंगे, एक रखेंगे, क्योंकि एक इसका गुणनखंड है यानी प्लस एक, इसका गुणनखंड क्या है, ये तीन का गुणनखंड क्या है, प्लस माइनस एक, तो पहले हम प्लस एक लेकर के देखते हैं, x के जगह पे प्लस एक रख करके देखते हैं। तो देखिए पी एक बराबर कितना हो जाएगा, अब x के जगह पे देखिए पी एक्स, तो x के जगह पे एक रखे हैं, ठीक है, पी एक्स इस तरह से था तो x के जगह पे अब एक रख लिए हैं, अब x के जगह पे एक रखेंगे तो x का घात तीन है यानी एक का घात तीन हो जाएगा, प्लस दो गुना एक्स, दो एक्स स्क्वायर है तो दो गुना एक्स का स्क्वायर माइनस छः गुना एक प्लस तीन, तो एक का घात तीन एक हो जाएगा, प्लस दो गुना एक का घात दो, दो गुना एक का घात दो क्या होगा, तो एक का घात दो एक होता है, तो एक गुना दो दो माइनस छः गुना एक माइनस छः प्लस तीन, तो कितना आएगा, तो देखिए दो एक तीन, तीन तीन छः, यानी छः माइनस छः क्या आ गया, शून्य, तीन दो पाँच, पाँच एक छः, प्लस वाले को जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा, और माइनस छः यानी छः में से छः घटाएंगे तो शून्य आ गया। तो यहाँ पे x के जगह पे प्लस एक रखने पे शून्य आ गया है, यानी x के जगह पे देखिए x के जगह पे क्या रखे थे, एक, यानी प्लस एक, तो प्लस एक रखने पे क्या आ गया, शून्य आ गया। तो इसका मतलब हुआ कि, तो लिखेंगे अतः, अतः x माइनस एक, अतः x माइनस एक पी एक्स का एक गुणनखंड होगा, पी एक्स का एक गुणनखंड होगा। तो देखिए एक रखने पे, अगर एक रखने पे शून्य नहीं आता, एक रखने पे शून्य नहीं आता x के जगह पे, तो हम माइनस एक रखते, ठीक है, क्योंकि तीन का गुणनखंड कौन कौन आया है, प्लस एक या माइनस एक, प्लस तीन या माइनस तीन। तो अगर एक रखने पे शून्य नहीं आता तो क्या करते, माइनस एक रख के देखते x के जगह पे, यानी p माइनस एक लिखते। अगर माइनस एक रखने पे भी शून्य नहीं आता तो किसको रखते, प्लस तीन को रखते x के जगह पे, यानी p तीन ले लेते। अगर तीन रखने पे भी शून्य नहीं आता तो फिर माइनस तीन रखते हैं x के जगह पे, ठीक है। तो एक रखने पे शून्य आ गया है, तो देखिए प्लस एक रखने पे शून्य आया है x के जगह पे, कितना रखने पे शून्य आया है, एक रखने पे, यानी प्लस एक है, एक को प्लस एक कह सकते हैं। तो प्लस एक रखने पे शून्य आया था, इसलिए हम लिख लिए हैं यहाँ पे x माइनस एक। क्या लिख लिए हैं, x माइनस एक, क्योंकि देखिए क्या रखने पे एक आया है, तो x बराबर एक रखने पे शून्य आया है, x के जगह पे हम एक रखे थे, देखिए x के जगह पे क्या रखे थे, एक, ठीक है, पी एक्स यानी पी एक, x के जगह पे एक रखे थे सब जगह जहां जहां x है, तो x के जगह पे एक रखने पे क्या आया, शून्य आया, तो x बराबर एक लिख सकते हैं, x बराबर एक हम लिख सकते हैं, तो x बराबर एक को क्या लिख सकते हैं, x माइनस एक बराबर शून्य, ठीक है, यानी x माइनस एक क्या है, पी एक्स का एक गुणनखंड है। तो जब प्लस एक में आ जाए, प्लस एक रखने पे शून्य आ जाए, तो x माइनस एक ले लेंगे उसका गुणनखंड, ठीक है, क्योंकि देखिए एक को इधर लाएंगे दायां से बायां तरफ तो माइनस में हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा, शून्य। तो x माइनस एक पी एक्स का एक गुणनखंड होगा। तो कहाँ से आ गया x माइनस एक, तो एक रखने पे शून्य आया है x के जगह पे, एक रखने पे शून्य आया है, इसलिए x माइनस एक लिखेंगे। अगर माइनस एक रखने पे x के जगह पे शून्य आता तो x प्लस एक लिखते हैं, यानी उल्टा, ठीक है। प्लस एक रखने पे शून्य आया है तो यहाँ पे माइनस एक लिखेंगे, यानी x माइनस एक लिखेंगे। अगर माइनस एक रखने पे शून्य आता तो प्लस एक लिखते हैं, यानी x प्लस एक। तो अतः x माइनस एक पी एक्स का एक गुणनखंड होगा।
तो लिखेंगे अब, अब, अब प्रश्न को लिखेंगे। प्रश्न में क्या था, एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन बराबर, और यहाँ भी बराबर, यानी दो जगह बराबर ले लेंगे। तो देखिए x माइनस एक रखने पे शून्य आया था, यानी x माइनस, माफ कीजिए, एक रखने पे, एक रखने पे शून्य आया था x के जगह पे। देखिए x के जगह पे एक रखे थे तो शून्य आया था, यानी x माइनस एक पी एक्स का एक गुणनखंड है, ठीक है। तो x माइनस एक पी एक्स का एक गुणनखंड होगा, तो यानी x माइनस एक इसका गुणनखंड एक पता चल चुका है। तो अब हम लिखे लेंगे यहाँ पे, देखिए x माइनस एक, फिर यहाँ पे भी लिख लेंगे x माइनस एक, और फिर यहाँ पे भी लिख लेंगे x माइनस एक, यानी तीन जगह लिख लेंगे, तीन जगह हम इसको लिख लेंगे। अब यहाँ पे एक्स क्यूब में, यानी एक्स क्यूब लाने के लिए x में कितना गुना करना पड़ेगा, एक्स क्यूब लाने के लिए x में एक्स स्क्वायर गुना करना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे एक्स स्क्वायर, ठीक है। एक्स क्यूब लाने के लिए x में कितना गुना करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर, तो हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिख लेंगे। अब एक्स स्क्वायर से ये दोनों को गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर गुना एक्स कितना हुआ, एक्स क्यूब, यानी एक्स का घात तीन, और एक्स स्क्वायर गुना माइनस एक कितना हो गया, माइनस एक्स स्क्वायर, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, इस तरह से। अब क्या करेंगे, अब देखिए प्रश्न में यहाँ क्या है, दो एक्स स्क्वायर है, क्या है यहाँ पे दो एक्स स्क्वायर है, तो माइनस एक्स स्क्वायर में कितना जोड़ेंगे कि दो एक्स स्क्वायर आ जाए, तो कितना जोड़ेंगे, यानी तीन एक्स स्क्वायर जोड़ेंगे, तो यहाँ पे लिख देंगे प्लस तीन एक्स स्क्वायर, क्योंकि तीन एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर को घटाएंगे तब जाके क्या आ जाएगा, दो एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या था, दो एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे आया माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो माइनस एक्स स्क्वायर में कितना जोड़ने पे तीन दो एक्स स्क्वायर आएगा, यानी तीन एक्स स्क्वायर को इसमें जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन x square minus x square क्या होता है, दो एक्स स्क्वायर, क्योंकि देखिए तीन में से इसको घटाएंगे एक को तो दो आएगा, तो इस तरह लिख लेंगे। अब तीन एक्स स्क्वायर लाने के लिए एक्स में कितना गुना करना पड़ेगा, तीन एक्स को, यानी प्लस तीन एक्स को, क्योंकि यहाँ भी प्लस में है ये भी प्लस में है, तो तीन एक्स स्क्वायर लाने के लिए एक्स में तीन एक्स गुना करना होगा, अब तीन एक्स को माइनस एक से गुना करेंगे तो तीन एक्स गुना माइनस एक कितना हो जाएगा, माइनस तीन एक्स। तो लिख लेंगे यहाँ पे माइनस तीन एक्स। तो माइनस तीन एक्स कहाँ से आ गया, तीन एक्स, तीन एक्स को माइनस एक से गुना करने पे। अब माइनस छः एक्स लाने के लिए माइनस तीन एक्स में कितना जोड़ना होगा, तो माइनस तीन एक्स में माइनस तीन एक्स को जोड़ेंगे तब जाके माइनस छः एक्स आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि माइनस माइनस जब दोनों माइनस में हो तो जोड़ देते हैं, तो माइनस तीन माइनस तीन कितना होगा, माइनस छः, और प्लस तीन को अब हम लिख लेंगे यहाँ पे। अब देखिए माइनस तीन एक्स लाने के लिए एक्स में कितना गुना करना होगा, तो एक्स में माइनस तीन गुना करना होगा, यानी यहाँ पे माइनस तीन लिख लेंगे। तो अभी हो चुका है पूरा। ठीक है, तो जो गुणनखंड आया था उसको इस तरह से लिख लेना है, उसी के अनुसार देखिए इसको हम इस तरह से तोड़ देंगे, यानी दो एक्स स्क्वायर को माइनस एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स स्क्वायर में तोड़ देंगे और माइनस छः एक्स को माइनस तीन एक्स माइनस तीन एक्स में तोड़ देंगे। तो इस तरह इसको हम हल करेंगे। अब देखिए, अब x माइनस एक, एक्स माइनस एक, एक्स माइनस एक, तीन जगह है तो इसको हम कॉमन ले लेंगे, एक्स माइनस एक को कॉमन ले लेंगे तो क्या बच जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बच गया प्लस तीन एक्स माइनस तीन, तो एक्स माइनस एक कॉमन ले लिए तो क्या बच गया, एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस तीन। तो इसका उत्तर आ चुका है, यानी इसका गुणनखंड देखिए क्या है, एक्स एक्स माइनस एक गुना एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस तीन। तो इसका उत्तर देखिए यही है, यानी एक्स क्यूब प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस तीन का गुणनखंड क्या हो जाएगा, एक्स माइनस एक गुना एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस तीन। तो इस तरह से इसका हम गुणनखंड ज्ञात करेंगे।